एलो स्टुडेंट्स कैसे ओ आप सभी भावी डॉक्टर्स आई तिंग सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और आपकी जो नीट यूजी 2023 की काउंसलिंग का वेट बहुत बेसब रिचे कर रहे होंगे क्योंकि आपने बहुत मेहनत की मेहनत करके आपके अच्छे मांक्स आए अच्छी रैंक आई अब आपको इंतजार है सर काउंसलिंग का कि किस तरीकी से पूरी काउंसलिंग का प्रोसेस क्या है और एक सामने जो अपडेट लिख रहे है वो क्या अपडेट है सर काउंसलिंग की डेट बगेरा तो हम सारी बाते आप सभी बैर बच्चों के सामने कर तो यहां हम बात करते हैं आप सभी सामने और एक ही करके सबसे बहला जो डाउड था कि सर हमारी जो काउंसलिंग और इंडिया कोटा वाली वह कब से स्टार्ट हो रही है तो डिये स्टुडेंट वह आपके स्टार्ट हो रही है 15 से 20 जुलाई के बीच में ठीक एप्रोक्सिमे करेंगे देखो नेट यूजी 2023 कि मैं कंप्लीट डिटेल अनलाइस करने वालों काउंसलिंग की बिल्कुल एक पॉइंट टू पॉइंट ताकि आपको आपकी मार्क्स के अकोडिंग बैस्ट कोलेज मिल पाई स्टुडेंट्स ठीक है इसलिए कह रहा हूं कि से जोड़ जान अगर आपको नहीं ऐसे मालूम पर रहा हूं तो मैं यहाँ पर एक आपको वैबसाइट दिखा रहा हूं यह वैबसाइट आएगी इस वैबसाइट के उपर ही आपको सारे नोटिफिकेशन बगेरा ओल इंडिया कोटा के MBBS, BAC nursing और BDS के लिए मिलने वाले हैं यह वैबसाइट आप विजिट कर सकते हो अब बात आती सर आयूस वाले बच्चों के लिए कून से होगी अब यहां देखना स्टुडेंट से यह अलग वैबसाइट है यह वैबसाइट में आप सभी स्टुडेंट्स को दिखा सकता हूं यह रही वैबसाइट आपके सामने यह है यह जब आप इससे लोगिन करोगे अब उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पे हम चलते हैं स्टुडेंट्स यहां पर आपके लिए वाले बच्चों के लिए जिनको वगेरा के लिए कांसलिंग करवानी है ठीक है मैं इनकी स्टैपरेट वीडियो भी बनाऊंगा आपके सामनी इसी चैनल पर आएगी कि पर इसके लिए कौन सी बीडियोश के लिए अगर उसके तरब जाएं तो हम एमसी के लिए बीडियोश की कितनी क्या कटोप रहने वाली है अब उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पे हम चलते हैं स्टुडेंट्स यहां पर दो स्टैप में आपके कांसलिंग होगी जो कि म इवल 15% का है बट कुछ ऐसी कोली जपने इंडिया के अंदर जो सेंट्रल इंश्टी के नाम से जान जाती है जिसके अंदर मतलब हैंडर परसंटेज सीट कौन फिलप करता है यह कौन करता है और अवर इंडिया कोटा के तुरू यहां पर 100% जितनी भी एमस इंडिया के अं से उनकी जो सीट फिलप किसके तुरू होगी हैंडर परसंटेज सीट यहां पर स्टेट का कोटा काम नहीं आने वाला ना एफमसी में काम आने वाला एफमसी के अंदर इंट्रू और होगा सेपरेटिड इंट्रू पहले जैसे आपके डॉकुमेंट्स वरिविकेसन होगे आ सारी की सारी AIQ All India कोटा के तुरू स्टेट का कोई रोल नहीं रहने वाला अब आते हैं यहां पर सेकिंड स्टेप में सेकिंड स्टेप में जैसे सो परसंटेज सीट है अब हर स्टेट जैसे SMS जैपूर हुआ ठीक है SP पतेल कोले जैसे कोई भी कोले जैसे राजुस्तान की करवाएगा उनके अंदर सीट फिलब करवाएगा MCC मैं अगर आपको BMS वाली करवानी है तो आयूस करवाएगा अगर स्टूडेंट्स आपको 85% तो इसके लिए साप प्रेट रजिस्टेशन होगा फिर भी किसी स्टूडेंट्स की कोई क्योर्यों रह जाती है तो मैंने स् आप लिखा है फ्री कांसलिंग के लिए आप जी इस प्रेंट इंस्टूट के अप्लिकेशन डाउनलोड कर लो वहां पर मैं हर एक पीडिया हर एक चीज आपको मैं बताने वालों बहुत सेपरेटली सब कुछ फिरी करवाऊंगा स्टूडेंट्स यहां पर आपको और यह लाउंबर भी आपको दे दिया तो स्केट कोटा की अलग से फिस लगेगी अल और इंडिया का अलग से दोनों का रिजिस्टेशन सेपरेट होगा स्टूडेंट्स उसके बाद हम आगे कितने राउंड्स होंगी स्टूडेंट्स फर्स्ट सेकेंड एंड मॉप अप में तो आपको अगर कांसलिंग करवानी है फृव कांसलिंग करवानी बहुत अच्छे से क्यूंट टू-पॉइंट के लोगा ना क्योंकि आप एक बार किसी भी चीज के उपर क्योंट करने से पहले हमी इस चैनल की प्लेश्ट विजट कर लीजिएगा क्योंकि यहां पर ज पहले तो यह क्लियर हो गया होगा कि आपका कौन सी काउंसलिंग किस कितरी होगी अब एक स्पेसल वीडियो और बनाएंगे जिसमें कॉंप्लीट डिटेल अनॉलाइस होगी तो उसके लिए आप वेट कीजिएगा विदिन वन टू टू डेज के अंदर आपको यह वीडियो द आपको यह वीडियो घट चुनट्स